सब्सक्राइब करें अपने YouTube channel learn about medicine को और बेल आइकन दबाएं लेटेस्ट नोटिफिकेशन पाने के लिए।
स्वागत है दोस्तों एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel learn about medicine में, जहां आप पाते दवाइयों के बारे में संपूर्ण जानकारी। दोस्तों आज के इस video में हम एक मानसिक रोग की दवा जिसका नाम olanzapine tablet है, इसके बारे में जानेंगे, जो कि साइकेट्रिक डॉक्टर की फर्स्ट चॉइस medicine है। इस video को मैं दो पार्ट में बनाऊंगा क्योंकि इसकी जो डिटेल है एक पार्ट में बनाना वो बहुत ही लंबा video हो जाएगा। तो पहला जो पार्ट है उसमें मैं आपको बताऊंगा किस क्लास से ये दवा बिलोंग करती है, क्या क्या स्ट्रेंथ में मार्केट मिल जाती है, क्या नाम से आपको मिलेगी जिसे हम ब्रांड नेम कहते हैं, क्या प्राइस इस दवा की रहती है, यूज़ को पूरे विस्तार से बताऊंगा। उस यूज़ के सेक्शन में हम जानेंगे सिजोफ्रेनिया तथा जो बाइपोलर डिसऑर्डर है इन दोनों में क्या डिफरेंस है और इनके अलावा किन किन बीमारियों में इस दवा का प्रयोग लिया जाता है और इस दवा को किन किन बीमारी से जो पीड़ित पेशेंट है, जो कॉन्ट्रा इंडिकेशन है क्या है, ये सभी इस पार्ट में जानेंगे। और जो आगे का पार्ट आएगा उसमें मैं आपको बताऊंगा इसके साइड इफेक्ट क्या है, डोज क्या रहती है, ओवरडोज इफेक्ट क्या होते हैं, इंटरेक्शन और विड्रॉल जब इस दवा का करते हैं, डिसकंटिन्यू करते हैं तो क्या क्या समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है और उस समस्याओं का निवारण कैसे करते हैं, ये सभी बातें सेकंड पार्ट में जानेंगे। तो आज के इस video में जो फर्स्ट पार्ट में डिटेल है उसको हम जान लेते हैं। उम्मीद करता हूँ इस video से आपको कई नई जानकारी मिलेगी और video आपको जरूर से पसंद आएगा। मैं हूँ आपका दोस्त मोहित और आप देख रहे हैं अपने YouTube channel learn about medicine. चलिए आज फिर कुछ नया सीखते हैं। हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते दोस्तों। olanzapine एक antipsychotic medicine है जो कि atypical antipsychotic class की दवा है। यह ब्रेन के केमिकल पर असर करके अपना कार्य करती है। olanzapine मानसिक बीमारियों को वयस्क में तथा बच्चों में जिसकी उम्र तेरह वर्ष से ज़्यादा है ठीक करने के लिए प्रयोग में लाई जाती है। और olanzapine जो दवा है antipsychotic दवा है, इसलिए सिर्फ और सिर्फ डॉक्टर की सलाह पे इसका प्रयोग लिया जाता है। और olanzapine दवा जब डॉक्टर द्वारा प्रिस्क्राइब की जाती है तो उसके साथ में अदर antipsychotic medicine तथा एंटी डिप्रेशन medicine पेशेंट को प्रिस्क्राइब की जाती है। olanzapine आपको टेबलेट फॉर्म तथा इंजेक्शन फॉर्म दोनों ही फॉर्म में मार्केट में मिल जाएगा। इस video में हम olanzapine tablet के बारे में सीखेंगे। olanzapine tablet की अगर स्ट्रेंथ की बात की जाए तो ये आपको 2.5 मिलीग्राम, 5 मिलीग्राम, 7.5 मिलीग्राम, 10 मिलीग्राम तथा 20 मिलीग्राम की अलग अलग स्ट्रेंथ में मिल जाती है। और जैसा कि आप सभी जानते हैं olanzapine दवा का जेनरिक नाम है, आप इस नाम से इसको मेडिकल स्टोर पर डायरेक्ट खरीद सकते हैं। और इसके अलावा भी कई सारे ब्रांड नेम से मार्केट में अवेलेबल है। ब्रांड नेम वह नाम होते हैं जो दवा को मैन्युफैक्चरिंग कंपनी या जो मार्केटिंग कंपनी है उसके द्वारा दी जाती है, जो कि बोल्ड अक्षरों में दवा पर लिखे जाते हैं और जो लाइट अक्षरों में होते हैं वो दवा का एक्चुअल नाम होता है। जो पॉपुलर नाम है उसके बारे में हम जान लेते हैं क्या क्या ब्रांड नेम मार्केट में अवेलेबल है। सबसे पॉपुलर है जिसमें Oleanz tablet, Oliza tablet, Zyprexa tablet, Tolaz tablet, Olimet tablet, Olaz tablet, ये कुछ इसकी पॉपुलर ब्रांड है जो मैंने आपको बताई है, जो आपको सभी जगह अवेलेबल मिल जाएगी। और हो सकता है आपके एरिया में कोई दूसरी ब्रांड अवेलेबल हो, क्योंकि जो ब्रांड नेम रहती है एरिया और डॉक्टर के चॉइस के अकॉर्डिंग अलग अलग रहती है। लेकिन जो सभी ब्रांड्स है उसका जो मूल नाम है दवा का वो olanzapine ही है। एक ही जगह दूसरी जो आपको ईजीली अवेलेबल हो सके, जो आपको सस्ती पड़े, उसे आप खरीद सकते हैं। दोस्तों अगर इसके प्राइस की बात की जाए कितने रुपए में आपको मिल जाती है, तो जो ओलेंज टेबलेट है उसकी मैं प्राइस बता दूं, और जो दूसरी मेडिसिन होती है उसके एवरेज इसकी प्राइस रहती है। अगर 2.5 मिलीग्राम टेबलेट की प्राइस की बात की जाए तो प्रति 10 टेबलेट ये आपको थर्टी फोर रुपये एम आर पी मिल जाती है, चौंतीस रुपये में। इसके अलावा जो 5 मिलीग्राम की टेबलेट है उधर प्रति 10 टेबलेट चौवालीस रुपये एम आर पी होती है। 7.5 मिलीग्राम आपको उन्नासी रुपये में, साथ ही जो 10 मिलीग्राम की टेबलेट है अस्सी रुपये में। इन दोनों में बहुत ही कम डिफरेंस है रेट का। और साथ ही जो 20 मिलीग्राम की टेबलेट है वो आपको एक सौ तिरासी रुपये में प्रति 10 टेबलेट की रेट मिल जाती है। और जो ये रेट है ब्रांड टू ब्रांड अलग हो सकती है, थोड़ा बहुत आपको ऊपर वेरिएशन मिल जाएगा। जो आपको सस्ती मिले, जो ईजिली मिले, उसको आप खरीद सकते हैं। दोस्तों अब वीडियो के आगे के पार्ट में इसकी यूज़ को जान लेते हैं, किस किस बीमारी को ठीक करने के लिए प्रयोग में लाई जाती है। जैसा कि आप सभी को पता है ये एक antipsychotic medicine है जो मानसिक रोगों को ठीक करने के लिए प्रयोग में लाई जाती है। olanzapine का जो मुख्यतः प्रयोग है वो सिजोफ्रेनिया तथा बाइपोलर डिसऑर्डर को ठीक करने के लिए किया जाता है। मैं इन दोनों बीमारियों की थोड़ी डिटेल आपको बता देता हूँ, साथ ही कई बार इसका दोनों में बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन हो जाता है, ये भी आपका क्लियर हो जाएगा। सिजोफ्रेनिया एक प्रकार की बीमारी है जो कि मानसिक डिसऑर्डर है, जिसमें व्यक्ति साइकोसिस का शिकार हो जाता है। मतलब व्यक्ति ऐसी मानसिक स्थिति में पहुंच जाता है तो उस समय व्यक्ति कल्पना तथा जो वास्तविकता है उन दोनों में डिफ्रेंशिएट करना उसके लिए बहुत ही कठिन हो जाता है। अगर इसके लक्षणों की बात की जाए तो हेलुसिनेशन, डेल्यूसिनेशन, जिसे हम हिंदी में मतिभ्रम तथा भ्रम कहते हैं, इसके अलावा डीऑर्गेनाइज थिंकिंग जिसे हतोत्साहित सोच कहते हैं, ये सभी इसके लक्षण होते हैं। तो इस तरह से अगर आपको प्रॉब्लम लगे तो ये सिजोफ्रेनिया है। और अगर दूसरी और बाइपोलर डिसऑर्डर की बात की जाए तो ये एक प्रकार की मानसिक रोग है जिसमें दोहरी बीमारी व्यक्ति को होती है। मतलब कई बार वो डिप्रेशन का शिकार हो जाता है, कई बार बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड हो जाता है। अगर अगर इसको एग्जाम्पल से समझे तो स्टूडेंट का एग्जाम्पल लेते हैं जिसके एग्जाम्स नज़दीक है, तो एग्जाम के पढ़ने के लिए जब सिलेबस को देखता तो उसको बहुत ही ज़्यादा सिलेबस लगने का वो डिप्रेस हो जाता है, सोचता मैं नहीं पढ़ पाऊंगा। लेकिन कुछ समय बाद वो बहुत ही ज़्यादा उत्साहित हो जाता है और बुक लेके बैठ बैठ जाता है। लेकिन कुछ समय बाद थोड़ी देर पढ़ने के बाद में वो फिर फिर से डिप्रेस हो जाता है, वो सोचता है मैं नहीं पढ़ पाऊंगा। इस तरह से जो कन्फ्यूजन की उसको कभी एक्साइटेड होना, कभी डिप्रेस हो जाना, तो इस स्थिति को बाइपोलर डिसऑर्डर कहा गया है, जो दोहरी बीमारी है। और ये जरूरी नहीं स्टूडेंट्स में स्टूडेंट्स का एग्जाम्पल दिया है, सभी प्रकार के जो पेशेंट है इसमें देखे गए हैं। तो ये जो दो समस्या मैंने बताई है, सिजोफ्रेनिया तथा बाइपोलर डिसऑर्डर, इसमें olanzapine tablet का बहुत ही अच्छा उपयोग किया जाता है। और जो बाइपोलर डिसऑर्डर है इसके लिए फर्स्ट लाइन थेरेपी के रूप में इसका डॉक्टर द्वारा प्रयोग लिया जाता है। इसके अलावा जनरलाइज एंजाइटी जो डिसऑर्डर है उसके लिए panic attack, post traumatic stress disorder, जैसे कि यदि किसी व्यक्ति का बड़ा ऑपरेशन हुआ हो या कोई एक्सीडेंट हो गया तो उस घटना का उसके दिल पर इतना ज़्यादा प्रभाव पड़ जाता है मस्तिष्क पर, जिससे कि उसको बोल नहीं पाता, उसके कारण उसको स्ट्रेस होता है, तो उस समय भी olanzapine tablet डॉक्टर द्वारा प्रिस्क्राइब की जाती है। साथ ही एक और बीमारी देखी गई है जिसका नाम टाउरेट सिंड्रोम है। यह बचपन से ही व्यक्ति में देखने के लग जाती है, जिसके जो मुख्य लक्षण हैं बार बार पलकें झपकाना, खांसी लेना, अपने फेशियल एक्सप्रेशन करना, गला साफ करने की कोशिश करना। ये जब बहुत ही ज़्यादा सीवियर हो जाता है तो उस समय एक बीमारी का रूप ले लेता है, तो उस समय में भी यह जो दवा है ओलेंजेपिन डॉक्टर द्वारा प्रिस्क्राइब की जाती है। और आप लोगों ने देखा होगा हकलाना एक प्रकार की बीमारी है जिसमें व्यक्ति अपने जो शुरुआती वर्ड होता है उसको बार बार रिपीट करता रहता है, उससे कई सारी उसको बातें करने में परेशानी होती है और कई जगह उसको डिस्ट्रैक्ट भी होना पड़ता है। तो उस समस्या को जिसे हकलाना कहते हैं उसको ठीक करने के लिए भी olanzapine डॉक्टर द्वारा प्रिस्क्राइब की जाती है। एक और प्रकार का मानसिक रोग है जिसे ऑटिज्म कहते हैं। इसके लक्षण बाल्यावस्था से दिखने लग जाते हैं, जिसमें व्यक्ति बहुत ही ज़्यादा हाइपर एक्टिव रहता है, उसको अग्रेसिव स्वभाव रहता है, अकेला बैठ के वो खुश रहता है, साथ ही सोशल डिस्टेंस रखता है, बातचीत कम करता है। इस तरह की जो कंडीशन रहती है उसको ठीक करने के लिए भी olanzapine जो टेबलेट है डॉक्टर द्वारा प्रिस्क्राइब की जाती है। अब अगर इसके ऑफ लेबल यूज़ की बात की जाए तो सबसे प्रमुख इसका यूज़ है इंसोम्निया, नींद नहीं आने में किया जाता है। कई बार difficulty in falling asleep, मतलब नींद आने में समस्या होती है और कई बार व्यक्ति नींद लेके बीच में उठ जाता है तो वापस नहीं सो पाता। ये तीन कंडीशन होती है नींद नहीं आने की, इन तीनों ही कंडीशन में olanzapine tablet डॉक्टर द्वारा प्रिस्क्राइब की जाती है। और इसके अलावा एक और इसका यूज़ है जो आप में से कई दोस्तों को नहीं पता होगा, जब कैंसर की कीमोथेरेपी व्यक्ति को की जाती है तो उस समय उसे नोजिया वोमिटिंग होता है, तो उस समय में भी olanzapine tablet का जो प्रयोग है एंटी इमेटिक के रूप में, मतलब नोजिया वोमिटिंग को रोकने के लिए भी किया जाता है। ये इसका एक स्पेशल यूज है, आपको में से काफ़ी कम दोस्तों को पता होगा। olanzapine tablet का प्रयोग मानसिक बीमारी को ठीक करने के लिए किया जाता है, लेकिन कई ऐसी बीमारियां जिसके साथ में olanzapine tablet नहीं दी जाती या उसको अगर दी जाए तो डोज एडजस्ट करके दी जाती है। तो उसके बारे में बता दूं, यदि आप इस बीमारियों से अभी पीड़ित हैं या पास्ट में कभी पीड़ित रहे हो तो अपने डॉक्टर को जरूर से बताएं। जैसे कि किसी व्यक्ति को लीवर डिजीज़ हो, हार्ट संबंधी कोई समस्या उसको हो, उसका ब्लड प्रेशर या तो लो रह रहा हो या हाई हो रहा हो, हाई कोलेस्ट्रॉल, हाई ट्राइग्लिसराइड की उसको समस्या हो, एपिलेप्सी की बीमारी हो या सीजर्स उसको आ रहे हो, या कोई व्यक्ति है जिसको एनलार्ज प्रोस्टेट की समस्या हो, साथ ही वो डायबिटिक पेशेंट हो, और कोई महिला जो ब्रेस्ट कैंसर उसको हो या पास्ट में कोई ब्रेस्ट कैंसर रहा हो, प्रेग्नेंट वुमन हो या प्रेगनेंसी की प्लानिंग कर रही हो, ये सभी जो पेशेंट हैं उनको olanzapine tablet नहीं लिखी जाती और बहुत ही ज़्यादा आवश्यक होने पर डोज कैलकुलेट करके लिखी जाती है। इसीलिए इन बीमारियों से यदि आप ग्रसित हैं तो अपने डॉक्टर को जोर से बताएं। दोस्तों आगे के पार्ट में हम जान लेते हैं olanzapine tablet के क्या क्या साइड इफेक्ट होते हैं यदि किसी व्यक्ति में इसके साइड इफेक्ट देखे गए तो। आप तो अपने दोस्त mohit dadhich के साथ देख रहे थे अपना YouTube channel learn about medicine. Thank you friends, take care and be careful medicine uses.